हेलो तो स्वागत है आप सबका Fantasy4Life के यूट्यूब चैनल पर। तो I hope आप काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छा विन भी कर रहे होंगे। तो देखो आज के लिए एकदम बढ़िया तरीके से तीसरा ODI match India versus Australia के बीच में। पहले दो मैचेस ऑब्वियसली India जीत चुकी है, वो भी उनके ऐसे प्लेयर्स के साथ में जिनके साथ में एक तरीके से एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, ठीक है। इवन ऑस्ट्रेलिया वैसे एक्सपेरिमेंट ही कर रही थी, बट अभी है तीसरा ओडीआई और यहाँ पर मेन मेन प्लेयर्स खेलने वाले हैं और बड़ी खुशी होगी जानकर कि स्टार्क और मैक्सवेल भी इस मैच में खेलेंगे, ठीक है। न्यूज़ तो कहीं ना कहीं ऐसी ही है। और बाकी India की तरफ से आपको पता है विराट कोहली, रोहित शर्मा भी टीम में शामिल हो चुके हैं, बट साथ ही साथ कुछ प्लेयर्स को यहाँ पर रेस्ट भी मिला है, ठीक है। अब कैसे कुछ आज के लिए प्लेइंग इलेवन रहेगी, क्या टीम देखने को मिलेगी, कौन से प्लेयर चलेंगे कौन से नहीं, सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। और डिस्कस करने के साथ साथ टीम तो बनाओगे ही, बट उसके साथ में आप यहाँ पर एक ज़बरदस्त एसयूवी भी जीत सकते हो, ठीक है। और बहुत ही कम, बहुत ही कम, एकदम चिल्लर में, ठीक है, एक रुपये में कैसे जीतोगे कैसे नहीं, सारी चीज़ें आगे डिस्कस करने वाले, तो वीडियो को आखिर तक देखना है। एंड साथ साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि एक तरीके से ये देखो अभी इंटरनेशनल मैच कहीं ना कहीं यहाँ पर ख़त्म हो जाएंगे, बट अभी कुछ ही टाइम बाद, अभी बीच में भी लाइक मैचेस है कुछ ना कुछ, बट आपको पता है अपना मेन फोकस पाँच तारीख से वर्ल्ड कप स्टार्ट है, तो अब उसके लिए सब्सक्राइब करके रखना और Telegram Channel भी जरूर ज्वाइन कर लो, लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में। अपडेट्स वगैरह टीम्स है या बहुत सारे आपके लिए मैं बोलूँगा ऑफर्स वगैरह, गिव अवेज वगैरह, तो मिस नहीं करना है। तो Telegram Channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, फटाफट से जाके ज्वाइन कर लो। इवन फर्स्ट कमेंट में भी है लिंक। बाकी देखो बात करें अपने मैच की, तो ग्राउंड यहाँ पर बदल चुका है। पिछला मैच था भाई इंदौर में, अब की बार आ चुके हैं राजकोट में, ठीक है। सौराष्ट्र क्रिकेट स्टेडियम राजकोट में मैच होने वाला है। वन थर्टी रहेगी इस मैच की डेडलाइन, तीसरा ओडीआई है। बात करें अगर मैं इस ग्राउंड की, तो यहाँ पर ज़्यादा मैचेस नहीं हुए, यहाँ पर अब तक सिर्फ तीन ओडीआई मैचेस खेले गए हैं, बट एक चीज़ है कि रन काफ़ी बने, तो वापस से हो सकता है आपको एक रन फेस्ट यहाँ पर देखने को मिल जाए, मतलब काफ़ी अच्छे रन आपको एक हाई स्कोरिंग गेम आपको यहाँ पर वापस से देखने को मिल सकता है। उसके बाद में अगर बात की जाए, हम उन पिछले तीन मैचेस का अगर देखते हैं तो भाई एक हुआ था दो हज़ार बीस में, India ने तीन सौ चालीस बनाए थे, ऑस्ट्रेलिया ने उस मैच में तीन सौ चार बनाए थे, ठीक है। और हाँ एक चीज़ और कि यहाँ पर स्पिनर्स को मदद मिलती है बढ़िया तरीके से, आठ विकेट पेस के, सात विकेट स्पिन के थे। वहीं अठारह अक्टूबर दो हज़ार पंद्रह को मैच हुआ था, साउथ अफ्रीका ने दो सौ सत्तर बनाई, India चेज नहीं कर पाई। उसके बाद में यहाँ ग्यारह जनवरी दो हज़ार तेरह को मैच हुआ, इंग्लैंड ने तीन सौ पच्चीस बनाए, India चेज नहीं कर पाई। तीन के तीन मैचेस यहाँ पर बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने जीते हैं और एक अच्छा टोटल बनाकर। यहाँ पर एक थोड़ा कम था, साउथ अफ्रीका की जो बॉलिंग थी वो काफ़ी अच्छी रही थी, इंडियन बैटर्स इस मैच में थोड़ा सा स्लो खेल कर गए थे, बट बाकी दो मैचेस में देखो अच्छा स्कोर बना, इंग्लैंड ने तीन सौ पच्चीस बना, India ने तीन सौ चालीस बना और टारगेट को फिर इन्होंने डिफेंड भी किया। अब विकेट्स की अगर मैं बात करूँ देखो पिछले तीन मैचेस में, तो ऑब्वियसली यहाँ पर स्पिनर्स को विकेट मिलते हैं, बाईस विकेट पेस के थे, सोलह विकेट यहाँ स्पिन के थे, दोनों इनिंग में विकेट जाते हैं।
स्पिन के फर्स्ट इनिंग में छः, सेकंड इनिंग में दस विकेट्स है और यहाँ पेसर्स की बात की जाए तो पहले इनिंग में सात और दूसरे इनिंग में पंद्रह है। हालांकि देखो विकेट पहले इनिंग में भी गिरते हैं, छः सात चार विकेट यहाँ गिरे थे, बट सेकंड में थोड़े से ज़्यादा है क्योंकि टीम यहाँ पर चेज नहीं कर पाई तो होता है कि विकेट ज़्यादा गिर जाते हैं। जैसे यहाँ पर ऑल आउट हो गई थी और यहाँ पर आपको नौ विकेट्स देखने को मिले, ठीक है। तो देखो प्लेइंग इलेवन की जो हम बात करते हैं India की तरफ से, तो आपको पता है काफ़ी सारे चेंजेस India की टीम में हो चुके हैं। इवन जो टीम ने सेकेंड थर्ड ओडीआई के लिए स्क्वाड अनाउंस किया था ना, उसमें से भी बहुत सारे प्लेयर ऐसे हैं जो कि रेस्ट दिया जा चुका है उनको। अभी के लिए जो न्यूज़ निकल कर आई है वो ये है कि मोहम्मद शमी, शार्दुल ठाकुर, शुभमन गिल, ठीक है, और इवन हार्दिक पांड्या, ये चार प्लेयर ऐसे हैं भाई जो नहीं खेलने वाले इस मैच में, चारों को रेस्ट दिया जा चुका है, ठीक है। तो India के पास में कुल मिलाकर दो बेंच प्लेयर बचते हैं, एक तो प्रसिद्ध कृष्ण, एक वॉशिंगटन सुंदर। अब कृष्णा का नाम वैसे तो नहीं है, ठीक है, कृष्णा का नाम वैसे तो तीसरे ओडीआई के स्क्वाड में था नहीं, बट यहाँ पर बीसीसीआई के आ, की साइड पर एक मैच सेंटर होता है, वहाँ पर देखा था तो प्रसिद्ध कृष्णा का नाम था। तो यहाँ पर एक थोड़ी सी कंफ्यूजन है, बट अगर खेलता है तो पिक कर लेना। अच्छी बॉलिंग की थी पिछले मैच में, दो विकेट निकाले थे। वॉशिंगटन सुंदर के मेरे को चांस यहाँ पर कम लग रहे हैं, रीजन उसका बड़ा ही सिंपल है क्योंकि अश्विन अभी के लिए अच्छी फॉर्म में दिखा है पिछले मैच से, नहीं इस वजह से। बाकी India की तरफ से प्लेइंग इलेवन में देखो यहाँ पर क्या क्या होगा। अब शुभमन गिल नहीं है तो ईशान किशन और रोहित शर्मा यहाँ पर आपको ओपन करते हुए नजर आ सकते हैं। उसके अलावा बात की जाए तीन नंबर पर वापसी होगी विराट कोहली की, उसके बाद में श्रेयस अय्यर है पिछले मैच के हमारे सेंचुरियन, और देन आते हैं पांचवें नंबर पर केएल राहुल फिफ्टी टू फिफ्टी एट। अब होगा क्या कि विराट कोहली आ गए तो श्रेयस अय्यर और केएल राहुल का बैटिंग ऑर्डर जो है वो एक एक स्लॉट नीचे चला जाएगा। एंड देन आते हैं सूर्य कुमार यादव। अब इनको टीम जो है नीचे भेज रही है, बट दो मैचेस पचास और सेवेंटी टू, बट एक चीज़ ये भी ध्यान रखना, पिछले मैच में बाउंड्रीज थोड़ी छोटी थी, साथ ही साथ एक बैटिंग ट्रैक देखने को मिला था। अब ये मत बोलना ऑस्ट्रेलिया को जल्दी आउट हो गई, ठीक है, वो उन्होंने ख़राब बैटिंग की हुई थी, वरना एक बैटिंग ट्रैक तो था यहाँ पर। बाकी जडेजा है तीन विकेट निकाले, अश्विन ने तीन विकेट निकाले। सिराज की बात की जाए तो भाई अभी तक इनको वैसे पहले दो मैच में रेस्ट था, अब तीसरे मैच में ये भी आ सकते हैं क्योंकि अगर ये भी नहीं खेलेंगे तो बचा ही कौन फिर खेलने के लिए ना। देन कुलदीप यादव और यहाँ से जसप्रीत बुमराह। अब एक चीज़ है टीम के कॉम्बिनेशन में कि या तो टीम तीन स्पिनर खिला सकती है, ठीक है, या फिर इनकेस मुकेश कुमार भी क्योंकि पिछले मैच में शामिल किए गए थे, तो हो सकता है भाई यहाँ पर किसी एक स्पिनर को बाहर करके टीम जो है मुकेश कुमार को या प्रसिद्ध कृष्णा में से किसी एक को खिला ले, ठीक है। अब चेंजेस की उम्मीद काफ़ी है, तो आपको पता है अपडेट वगैरह इसके बारे में फिर telegram Channel पर आएगी, तो मिस नहीं करनी है। एंड इवन जब हम लाइव आते हैं तो उसमें ही मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है, मैच से एक घंटा पहले जब लाइव आते हैं तो। बाकी ये है India की तरफ से प्लेइंग इलेवन। अब अगर इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात की जाए तो ऑब्वियसली रोहित शर्मा का रिकॉर्ड अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया बहुत ज़्यादा है, एक तरीके से फेवरेट अपोजिशन है रोहित शर्मा की। बाकी यहाँ से विराट कोहली आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बनेंगे एंड मिचेल स्टार्क आ चुके हैं तो खतरा भी बनने वाले हैं ईशान किशन के लिए, वो एक ना एक जल्दी ओपनर आउट करके जा सकता है।
बाकी यहाँ से सेफ पिक्स में आपके लिए श्रेयस अय्यर, के एल राहुल बनते हैं। सूर्य कुमार थोड़ा सा नीचे है। अब देखो रीजन वही है, पिछले मैच में ऐसा है कि 72 बना गया था, बड़ी जल्दी बना गया था, चार छक्के मार दिए, तो उस बेसिस पर लेना तो चाहिए। बट अगर आप टॉप ऑर्डर को प्रेफर कर रहे हो तो फिर सूर्य कुमार लेने का मतलब नहीं बनता है। हाँ, अगर आप टॉप ऑर्डर में से एटलीस्ट दो प्लेयर गायब कर रहे हो, दो प्लेयर आप नहीं पिक कर रहे हो अपनी टीम में, तो यादव को ले सकते हो, ठीक है, इस वजह से। बाकी ग्रैंड लीग में तो आप सीवीसी जरूर ट्राई कर लेना, बट इसको सीवीसी करो तो आपको पता है कि फिर टॉप ऑर्डर के खिलाड़ी को अपनी ग्रैंड लीग टीम में मिस भी करना है, ठीक है, हटा देना है। आ, बाकी यहाँ से जड्डू, अश्विन, सिराज, कुलदीप यादव और बुमराह रहने वाले, जिसमें कि बुमराह तो है हमारे मस्ट पिक। अब स्पिन होगी तो ऑब्वियसली कुलदीप यादव भी काफ़ी इंपॉर्टेंट बनते हैं। एंड जो तीसरा हमारा बॉलर बनता है उसमें जडेजा, अश्विन, सिराज में किसी एक के साथ में, या एटलीस्ट आप यहाँ से दो पिक करके चल सकते हो, वो थोड़ा टीम कॉम्बिनेशन पर ज़्यादा डिपेंड करेगा। बाकी अगर उसके बाद में बात करें India की तरफ से बेंच में तो प्रसिद्ध कृष्णा, वॉशिंगटन सुंदर, बाकी तो चार खेलने नहीं वाले, ठीक है, चारों को रेस्ट मिल चुका है। ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया की तरफ से भी न्यूज़ निकल कर आती है कि नथन एलिस एंड यहाँ से जो स्पेंसर जॉनसन है वो दोनों ही अभी के लिए घर जा चुके हैं, तो दोनों नहीं खेलने वाले इस मैच में, ठीक है। अब ऑस्ट्रेलिया की तरफ से अगर बेंच की बात की जाए तो डेविड वार्नर, उसके बाद में आपको मैथ्यू शॉर्ट वापस से ओपनिंग करते हुए दिख सकते हैं। ये टीम वापस एक और चीज़ कर सकते हैं कि मैथ्यू शॉर्ट की जगह पर मिचेल मार्श को ला सकती है वापस से, ठीक है, तीसरे ओडीआई के लिए, क्योंकि शॉर्ट का परफॉर्मेंस कुछ ज़्यादा खास रहा नहीं है अभी तक। बाकी स्टीवन स्मिथ है, ये भी फ्लॉप ही रहे पिछले मैच में, तो पहली बॉल पर आउट हुए थे। बाकी 41 बनाए। लबुशन काफ़ी डिसेंट देखने को मिल रहा है, बट लबुशन के लिए वही है कि खतरा कौन बनता है, एक तो अश्विन और एक यहाँ से जडेजा, और इस मैच में तो इवन कुलदीप यादव भी इनको दिक्कत देने वाले, तो हो सकता है लबुशन जल्दी आउट हो जाए। बाकी यहाँ से जोश इंग्लिस है, ग्लेन मैक्सवेल इस मैच में वापसी कर सकते हैं। अब चांसेस ज़्यादा है कि भाई बॉलिंग ये मैक्सवेल कराएगा नहीं, एज अ बैटर ही आप इसको लेकर चलना। बाकी कैमरन ग्रीन है, लास्ट मैच में उन्नीस रन दो विकेट देखने को मिले। बाकी पैट कमिंस इस मैच में वापस आ सकते हैं। सीन एबट है, बैटिंग बॉलिंग सीन एबट क्योंकि दोनों कर लेता है तो वो एक एडवांटेज रहता है। उसके बाद में यहाँ से एडम जैम्पा है, जैम्पा पिछली बार जब इस ग्राउंड पर खेले थे तो तीन विकेट निकाल कर गए थे, तो कहीं ना कहीं वो स्पिन का फ़ायदा ज़रूर उठा सकते हैं। और अभी तक अगर हम दोनों मैचेस देखें तो बॉलिंग ठीक ठाक से रही है, रन पड़े हैं बट हाँ ठीक है। और उसके बाद में आते हैं यहाँ से Mitchell Starc, recent form Mitchell Starc का बहुत बढ़िया है, सिर्फ एक मैच विकेटलेस है, बाकी टाइम हर बार इन्होंने भाई पाँच तीन चार तीन दो विकेट बढ़िया निकाल रखे हैं। और आपको पता है India और लेफ्ट आर्म पेसर ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन बनता है, नहीं खतरा बनता है मतलब India के लिए लेफ्ट आर्म पेसर हमेशा है। तो ये है ऑस्ट्रेलिया की तरफ से प्लेइंग इलेवन, जिसमें कि अगर इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात की जाए तो ऑब्वियसली डेविड वार्नर जैसे अभी फॉर्म में चल रहे हैं, Steven Smith to be safe, and उसके बाद में आप यहाँ से क्या है ग्रीन को ले सकते हो, कमिंस आप यहाँ से पिक करके चल सकते हो, स्टार्क आपके पास में हो जाते हैं। अब एक चीज़ बनती है कि एडम जैम्पा को लेना थोड़ा सा मुश्किल होगा, बट हाँ जहाँ तक मैं मानता हूँ टीम में मैनेज कर पाओगे, ज़्यादा उतनी भी दिक्कतें नहीं होने वाली है। बस आपको क्या है यहाँ से कहीं ना कहीं जो लबुशन, इंग्लिश, मैक्सवेल है, इनका थोड़ा सा सेक्रीफाइस फिर करना पड़ेगा। बाकी और उसके बाद ऑस्ट्रेलिया के बेंच प्लेयर की बात की जाए तो ऑस्ट्रेलिया के पास में बेंच में एलेक्स कैरी है, मार्कस स्टोनिस है, हेजलवुड है। अब टीम जो है सीन एबट की जगह पर हेजलवुड भी खिला सकती है, ठीक है, ये ध्यान रखना। और इनकेस अगर हेजलवुड खेलता है तो विराट कोहली को दिक्कतें ज़रूर देगा। उसके बाद में यहाँ से मिचेल मार्श और तनवीर संघा आपको देखने को मिल जाते हैं।
बाकी अगर बात की जाए इस वेन्यू पर तो ऑस्ट्रेलिया ने एक मैच खेला, एक वो हार गए थे, India ने तीन खेले, एक जीती है, दो हारी है, तो दोनों का रिकॉर्ड ज़्यादा अच्छा है नहीं। और बाकी अगर हम बात करें India के हम प्रीवियस मैचेस की, ठीक है, अब लीडर्स लिखता तो दो तीन मैच ज़्यादा जस्टिफाई नहीं लगता ना। अब देखो आपको मैं बताता हूँ यहाँ से सेवनटीन ऑफ जैन 2020 को मैच हुआ था, India ने 340 बनाए, ऑस्ट्रेलिया 304 पर ऑल आउट हो गई। रोहित शर्मा, विराट कोहली, के एल राहुल, तीनों प्लेयर्स की तरफ से रन देखने को मिले थे। राहुल ने 80 बनाए थे, विराट कोहली ने 78 और रोहित शर्मा के उस मैच में 42 रन थे। विकेट्स की बात की जाए तो बुमराह का एक विकेट था, जडेजा के दो विकेट थे और कुलदीप यादव के दो विकेट। अब देखो दोनों स्पिनर ने कमाल किया था, हालांकि उतने ज़्यादा इकोनॉमिकल नहीं रहे थे, बट हाँ विकेट ज़रूर निकाले थे इन्होंने। उसके बाद में 2015 में जो मैच हुआ था साउथ अफ्रीका India के बीच में, साउथ अफ्रीका ने बनाया 270, India ने बनाया 252, स्लो खेले थे थोड़ा, जिसमें रोहित शर्मा ने 65 बनाए थे 74 बॉल्स में, विराट कोहली के 77 99 बॉल्स में। तो दोनों ही प्लेयर्स का रिकॉर्ड जो है बहुत ज़्यादा एक आपको बढ़िया देखने को मिलता है। और एक मैच में केएल राहुल भी चले हैं। बाकी इस मैच में जो 2015 वाला मैच है, इसमें कोई भी ऐसा सच अपना जो इस कोड का है और तब के टाइम का कोई भी कॉमन बॉलर है नहीं, ठीक है। और उससे पहले जो 2013 वाला मैच है उसमें तो फिर कोई भी नहीं है, है ना, तो इसी वजह से नहीं लिखा हो। बाकी ऑस्ट्रेलिया की तरफ से जो मैच हुआ था 2020 में, स्टीवन स्मिथ ने उस मैच में 98 बनाए थे, लबुशन ने 46 बनाए थे और जैम्पा ने उस मैच में निकाले थे तीन विकेट, ठीक है। तो ये है कुछ हमारे भाई आज के लिए जो वेन्यू लीडर्स रहते हैं, वेन्यू का कुछ आप समझ सकते हो। हेड टू हेड की बात करें 148 मैचेस, 56 है India के, 82 है यहाँ से ऑस्ट्रेलिया के, 10 मैच है, नो रिजल्ट। अब तीसरा मैच की बारी है, सीरीज ऑलरेडी India जीत चुके हैं यहाँ पर, तो दोनों ही टीम एक्सपेरिमेंट कर सकती है। बाकी अगर यहाँ से बात की जाए रन की, रोहित शर्मा 42 मैचेस में भाई 2200 से ऊपर रन है, 59.23 का यहाँ पर एवरेज देखने को मिलता है, एक डबल सेंचुरी आपको देखने को मिल जाती है उनके हाई स्कोर में। तो रोहित शर्मा को ऑस्ट्रेलिया पसंद है, विराट कोहली को भी कहीं ना कहीं भाई अच्छा लगता है ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट में खेलना। 44 मैचेस में 2100 रन है, 52.97 का आपको एवरेज देखने को मिल जाता है उनका। स्टीवन स्मिथ आते हैं 22 मैच में ग्यारह सौ छियासी रन है, 53 का एवरेज स्टीवन स्मिथ का भी रहता है। टॉप थ्री हमारे एकदम ज़बरदस्त आज के लिए। बाकी वार्नर का भी एवरेज जो है वो 50 प्लस का ही है फिलहाल के लिए और अच्छी फॉर्म में दिख रहे हैं, दोनों मैचेस में इन्होंने रन बनाए। बाकी ग्लेन मैक्सवेल 28 मैच में 921, 36 का एवरेज है, डिसेंट है मैक्सवेल का परफॉर्मेंस कहीं ना कहीं। एज अ बैटर मेरे को उतने बेहतर नहीं लगते आ, कि मैक्सवेल बहुत ज़्यादा आपको पॉइंट्स दे जाए, अगर बॉलिंग करे तो भाई कमाल है, बट इस मैच में ही बॉलिंग करने के चांसेस कम रहने वाले मैक्सवेल के। बाकी जडेजा है तीस मैच में पाँच सौ इकतीस, पच्चीस के एवरेज के साथ में। के एल राहुल का भी रन जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, फिफ्टी का एवरेज के एल राहुल का है। चार प्लेयर ऊपर से और एक के एल राहुल, पचास का एवरेज रखे हुए पांचों के पांचों। बाकी मार्कस स्टोइनिस है सत्रह मैच में चार सौ अड़तीस रहने और थर्टी सिक्स का एवरेज आपको यहाँ से इनका देखने को मिल जाता है। बाकी उसके बाद में अगर हम बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो जैम्पा है यहाँ से 21 मैच में 34 विकेट के साथ में, जडेजा है यहाँ से 38 इनिंग में 34 विकेट इन्होंने निकाल रखे हैं। कुलदीप यादव अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया कहीं ना कहीं भाई अच्छा करते हैं। उसके बाद में स्टार्क है 16 मैच में 25 विकेट स्टार्क के भी है। स्टार्क भाई आएंगे तो एटलीस्ट जो मेरे को लगता है 102 विकेट स्टार्क के खाते में जाने वाले हैं। और उसके बाद में आते हैं पैट कमिंस, 18 मैच में 25 विकेट के साथ में। बुमराह की बात की जाए तो 18 इनिंग में 23 विकेट्स है और अश्विन ने 17 इनिंग में बाईस, सत्रह इनिंग में 20 विकेट्स यहाँ से निकाल लिया। तो ये आते हैं हमारे head to head leaders. Screenshot आप लेना चाहो तो देखो ले लेना यहाँ से, ठीक है, बैटिंग और बॉलिंग का, क्योंकि हो सकता है भाई इतने सारे प्लेयर्स का रिकॉर्ड याद ना रहे। बाकी अगर बात की जाए, पता है अलग मैं क्यों लिखता हूँ, ताकि याद रहे चीज़ें, है ना। मेरे को जो बड़ा सिंपल सा मेथड लगता है, वरना वो एक प्लेयर उसके बाद में उसके run, recent form, venue, average, stat, सारी चीज़ें मेरे को थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट लगता है, इसीलिए मैं उस तरीके से नहीं करता हूँ। और बाकी आते हैं देखो अपना प्लेयर बैटल के ऊपर, तो Alex Carey against Kuldeep Yadav 5 बार आउट हो चुके हैं। एलेक्स कैरी के लिए नाइटमेयर है कुलदीप यादव। वहीं ग्लेन मैक्सवेल को 2 बार आउट किया है, जडेजा ने यहाँ से 2 बार आउट किया है। लबुशन की बात की जाए, अश्विन 14 बॉल में 2 बार आउट कर चुके हैं, दोनों ही मैचेस में लबुशन को अश्विन ने यहाँ से आउट किया, ठीक है। कुलदीप यादव 56 बॉल में 2 बार आउट कर चुके हैं, जडेजा 108 बॉल में 2 बार आउट कर चुके हैं। लबुशन भैया की कहानी स्पिन के अगेंस्ट में थोड़ी सी ढीली पड़ जाती है और इस पिच पर कहीं ना कहीं स्पिन है तो लबुशन फ्लॉप हो सकता है, ठीक है। एक पर्टिकुलर रीजन आपको मैंने बता दिया इस चीज़ का। विराट कोहली अगेंस्ट हेजलवुड कहीं ना कहीं भाई खराब नहीं खेलते, बड़ा खराब खेलते हैं। 36 बॉल में 4 बार विकेट दे चुके हैं। जैम्पा को 4 बार विकेट दिया बट 197 बॉल में, तो वो उतनी ज़्यादा बड़ी दिक्कत नहीं है, और ना ही Marcus Stoinis. But Virat Kohli against Hazlewood ये कहीं ना कहीं दिक्कतें होती है। KL Rahul against Zampa 113 ball में 4 बार आउट हो चुका है। Jadeja against Zampa and Cummins out हुआ है। उसके बाद में रोहित शर्मा की बात की जाए, जैम्पा के अगेंस्ट में 3 बार, स्टोइनिस के अगेंस्ट में 2 बार आउट हो चुका है, स्टार्क के अगेंस्ट में भी 2 बार आउट हुआ है और कमिंस के अगेंस्ट में भी 2 बार आउट हुआ है, ठीक है। तो सबके अगेंस्ट में एक डिसेंट सा रिकॉर्ड है रोहित शर्मा का। ऐसा नहीं है कि किसी पर्टिकुलर बॉलर ने बहुत ज़्यादा परेशान किया हो, बट हाँ स्टार्क करने वाला है ये कंफर्म है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ से सूर्य कुमार यादव है। सूर्य कुमार यादव के लिए भी नाइटमेयर मिचेल स्टार्क रहते हैं, जिन्होंने उनको पिछली बार जब आमने सामने हुए थे तो 2 मैच में 2 बार आउट किया था। एंड then आते हैं अय्यर, जो अगेंस्ट जैम्पा 65 बॉल में 2 बार आउट हो चुके हैं 57 रन बनाकर। तो ये तो है भाई कुछ कहानी अपने प्लेयर बैटल सब चीज़ों की। अब आ जाते हैं ज़रा नेक्स्ट निकल कर अपनी टीम के ऊपर। आज के लिए जो हमारी टीम है वो क्या बन सकती है। तो केएल राहुल को मैंने अभी के लिए विकेट कीपर में रखा है, विराट कोहली है, रोहित शर्मा है, डेविड वार्नर, स्टीवन स्मिथ हो गए हमारे पास में, लबुशन देख सकते हो मैंने अभी के लिए नहीं पिक किया है, जडेजा एंड then मेरे पास में कैमरन ग्रीन, वहीं पर कुलदीप यादव और बुमराह को रखा है, बाकी जैम्पा और हमारे पास में यहाँ से आ जाते हैं स्टार्क। तो ये हो जाती है team. Captain vice captain, captain मैं अभी के लिए भरोसा करके विराट कोहली को ट्राई कर रहा हूँ। बाकी आपके पास में देखो आज के लिए एक अच्छा ऑप्शन रोहित शर्मा का भी रहने वाला है, जो कहीं ना कहीं फॉर्म में भी थे, ठीक है, एशिया कप में। तो एज अ कैप्टन ऑप्शन आपके पास में रोहित शर्मा जरूर रहेगा। वाइस कैप्टन मैंने अभी के लिए तो वार्नर को किया है, बट मे बी चेंज कर सकते हैं फाइनल टीम में बुमराह को या कुलदीप यादव को, या ग्रीन आपके पास में एक ऑप्शन बनते हैं, तो इनको भी आप ट्राई करके चल सकते हो, ठीक है। तो ये हो जाती है आज के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अपडेट्स वगैरह और बाकी फाइनल टीम जो है या कोई भी इस मैच के रिलेटेड न्यूज़ एंड सारी चीज़ें वो आएगी Telegram Channel पर, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, फर्स्ट कमेंट में भी है, तो फटाफट से जाके आप ज्वाइन कर देना। बाकी ऑल the best इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।